महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धनी आधिव्याधि हरा नित्यं तुलसी त्वं नमोस्तुते। वृंदा वृंदावनी विश्वपूजिता विश्वपावनी पुष्पसारा नंदनी च तुलसी कृष्ण जीवनी एत नाम अष्टकम चैव नामार्थ संयुक्तम य पठेत टाम स पूज्यम शोभव मेघ लभते। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज हम कार्तिक मास के महात्म्य का आगे का अध्याय सुनेंगे। आज मैं आपके लिए कार्तिक मास का नौवां अध्याय, नवे दिन की कथा और आरती लेकर आई हूँ। आइए समय गवाए बिना कार्तिक मास का नौवां अध्याय सुनते हैं। राजा पृथु नारद मुनि से पूछने लगे कि हे देवऋषि नारद जी, आपने कार्तिक मास के व्रत में तुलसी के जड़ में भगवान विष्णु का निवास बताया, उस स्थान की मिट्टी को आपने पूजनीय बताया। अतः मैं श्री तुलसी जी के महात्म्य को सुनना चाहता हूँ। तुलसी जी कहाँ और किस प्रकार उत्पन्न हुई यह भी बताइए। तब नारद मुनि बोले कि हे राजन, अब आप तुलसी के महात्म्य और उसके उत्पन्न होने के प्राचीन इतिहास को ध्यान से सुनिए। एक बार देवगुरु बृहस्पति जी और देवराज इंद्र भगवान शंकर का दर्शन करने कैलाश पर्वत की ओर गए। जब भगवान शंकर ने देवराज इंद्र और बृहस्पति जी को देवताओं के साथ आते हुए देखा तो उनकी परीक्षा लेने के लिए उन्होंने दिगंबर रूप धारण कर लिया और उनके मार्ग में जाकर बैठ गए। यद्यपि वे तेजस्वी, शांत, लंबी भुजा, चौड़ी छाती वाले, गौर वर्ण, अपने विशाल नेत्रों से युक्त, सिर पर जटा धारण किए हुए वैसे ही बैठे थे, तथापि उन भगवान शंकर को न पहचान कर इंद्र ने उनसे उनका नाम और धाम पूछा और पूछा कि भगवान शंकर अपने स्थान पर हैं या नहीं। इस पर उस दिगंबर रूपधारी भगवान शिव ने कोई उत्तर नहीं दिया। इंद्र को अपने त्रिलोकी नाथ होने का घमंड था। उसी अहंकार के प्रभाव से वे चुप किस प्रकार रह सकते थे। उन्होंने क्रोधित होते हुए उस दिगंबरधारी तपस्वी पुरुष से नाराज होकर घुड़क कर कहा, अरे मैंने तुझसे पूछा है और तू उसका उत्तर क्यों नहीं देता? मैं अभी तुझे अपने वज्र का प्रहार करके दिखाता हूँ, फिर देखता हूँ कि तुझे कौन बचाने आता है। इस प्रकार कहकर जैसे ही इंद्र ने उस जटाधारी दिगंबर को मारने के लिए अपने हाथ में वज्र उठाया, वैसे ही भगवान शिव ने वज्र सहित इंद्र का हाथ स्तंभित कर दिया और विकराल नेत्र करके उसे देखने लगे। उस समय ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वह दिगंबर प्रज्वलित हो उठेगा और वह अपने तेज से जला देगा। भुजाएं स्तंभित होने के कारण इंद्र दुखित हो गए।
साथ ही वे कुपित भी हो गए, परंतु उस जटाधारी दिगंबर को प्रज्वलित देखकर बृहस्पति भगवान तुरंत समझ गए कि यह जटाधारी दिगंबर और कोई नहीं, स्वयं भगवान शंकर है। उन्होंने भगवान शंकर को प्रणाम किया, दंडवत उनकी स्तुति करने लगे। बृहस्पति भगवान शंकर भगवान से बोले कि हे दीनानाथ, हे महादेव, आप अपने क्रोध को शांत कीजिए और इंद्र के इस अपराध को क्षमा कर दीजिए। बृहस्पति जी के वचन सुनकर भगवान शंकर ने गंभीर वाणी में कहा, मैं अपने नेत्रों से निकले हुए क्रोध को किस प्रकार रोकूं? तब बृहस्पति जी ने कहा कि हे भगवान, हे ईश्वर, आप अपना भक्त वत्सल नाम सार्थक करते हुए अपने भक्तों पर दया कीजिए। आप अपने इस तेज को अन्यत्र स्थापित कर दीजिए और इंद्र को जीवन दान देकर इनका उद्धार कीजिए। तब भगवान शंकर गुरु बृहस्पति से बोले कि मैं तुम्हारी स्तुति से प्रसन्न हुआ, तुमने इंद्र को जीवन दान दिलवाया है। मुझे विश्वास है कि मेरे नेत्रों की अग्नि अब इंद्र को पीड़ित नहीं करेगी। बृहस्पति से इस प्रकार कहकर भगवान शिव ने अपने मस्तक से निकाले हुए अग्नि में तेज को अपने हाथों में लिया और उसे क्षीर सागर में डाल दिया। तत्पश्चात भगवान शंकर अंतर्ध्यान हो गए। इस प्रकार जिसको जो जानने की इच्छा थी उसे जानकर इंद्र और बृहस्पति जी अपने अपने लोक को चले गए।
आइए इस अध्याय में हम एक पौराणिक कथा का श्रवण करते हैं। एक बार नारद मुनि ने श्री ब्रह्मा जी से पूछा था कि हे पितामह, व्यास जी और श्री वशिष्ठ जी ने गृहस्थ आश्रम को सबसे श्रेष्ठ क्यों कहा है? जैसे सभी नदियां समुद्र में आश्रय पाती है, सभी जीव माता का आश्रय पाते हैं, वैसे ही सब आश्रम गृहस्थ आश्रम होता है। छह प्रकार के भिक्षु, पहला ब्रह्मचारी, दूसरा सन्यासी, तीसरा विद्यार्थी, चौथा गुरु पूजक, पांचवा मुसाफिर और छठा जीविका रहित, ये सब गृहस्थों का ही आश्रम है। तब ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे नारद, इस संबंध में मैं तुम्हें एक पौराणिक इतिहास सुनाता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। उत्तानपाद राजा का पुत्र राजकुमार उत्तम था। वह बड़ा ही बलवान और समदर्शी था। उसने विदुला नाम की स्त्री से विवाह किया। राजा रानी दोनों बड़े ही प्रेम से रहते थे। एक दिन राजा ने वेश्या का नाच देखते हुए मदिरा का पान अधिक कर लिया। तब मदिरा के नशे में राजा ने रानी को मदिरा पीने का आग्रह किया, किंतु रानी ने राजा का कहना नहीं माना। इस बात से राजा क्रोधित हो गया। उसने अपने सेवकों को आज्ञा दी कि इस रानी को निर्जन वन में जाकर छोड़ आओ। सेवक विवश हो गए और रानी को वन में छोड़ आए। सेवक क्या करते, राजा की आज्ञा सिर माथे पे होती है, तो बेचारे सेवक रानी को वन में छोड़ आए। दूसरे दिन जब राजा का नशा उतरा तो उसे अपनी करनी पर बहुत दुख हुआ।
उसने अपनी रानी को ढूंढने का बहुत प्रयत्न किया, लेकिन उनकी रानी उन्हें कहीं नहीं मिली। राजा ने अपनी पत्नी के वियोग में दूसरा विवाह भी नहीं किया। अब राजा अपनी प्रजा का पालन पुत्र के समान करने लगा। एक दिन उनकी प्रजा का एक ब्राह्मण राजा के पास आया और कहने लगा कि हे महाराज, कोई मेरी स्त्री को हर कर ले गया, मैं उसके वियोग में अति दुखित हूँ, इसलिए अब आप ही मेरी पत्नी को ढूंढ कर के लाइए। राजा कहने लगे कि हे ब्राह्मण देव, मैं नहीं जानता आपकी स्त्री कौन है, किधर है, कहाँ गई, कौन ले गया, तब मैं आपकी स्त्री को कैसे ढूंढ कर ला सकता हूँ। ब्राह्मण कहने लगा कि हे महाराज, आप प्रजा से छठा भाग लेकर उनकी रक्षा करने का वचन देते हो। मेरी स्त्री घर में सो रही थी, वहीं से कोई उसे हर कर ले गया। अब आपका कर्तव्य बनता है कि आप उसे ढूंढ कर के लाएं। राजा कहने लगा कि मैंने तुम्हारी स्त्री को कभी नहीं देखा, वह कैसे स्वभाव की थी, कैसा उसका रूप रंग था। तब ब्राह्मण कहने लगा कि हे महाराज, मेरी पत्नी बड़ी ही कठोर वचन बोलने वाली और बड़ी ही कुरूप काले रंग की और बड़ी ही कर्कशा थी। लेकिन महाराज, ऐसा कहकर मैं अपनी पत्नी की निंदा नहीं कर रहा, मैं आपको उसका व्यवहार और उसका रूप रंग बता रहा हूँ, क्योंकि वह मेरी धर्म पत्नी और अर्धांगिनी है। राजा ब्राह्मण से बोला कि हे ब्राह्मण देव, जब तुम्हारी स्त्री इतनी कुरूप और कुटिल स्वभाव की थी तो तुम उसे ही वापस क्यों लाना चाहते हो? मैं तुम्हारा एक बहुत सुंदर स्त्री से दूसरा विवाह करवा दूंगा। ब्राह्मण कहने लगा कि हे महाराज, वह स्त्री मेरे धर्म कर्म की अर्धांगिनी है, उसकी रक्षा करना मेरा परम धर्म है। जो पुरुष अपनी स्त्री की रक्षा नहीं करता उसे वर्ण संकर संतान पैदा होती है, उसके पिता नरक में दुख भोगते हैं। जो मनुष्य वेश्यागामी होता है उसका कहीं कल्याण नहीं होता। जो मनुष्य ऋतुकाल के पश्चात स्त्री संभोग नहीं करता उसके तिर एक मास तक उसके रुधिर से लौटते हैं। ब्राह्मण के ऐसे वचन सुनकर राजा उसी समय अस्त्र शस्त्र लेकर घोड़े पर सवार होकर चारों दिशाओं में उसकी स्त्री को खोजने निकला। खोजते खोजते राजा एक वन में एक आश्रम में पहुंचा। वहां आश्रम में कुशा के आसन पर एक तपस्वी ऋषि बैठे हुए थे। राजा उस आश्रम में ऋषि के पास गए। ऋषि ने राजा को देखकर भी आदर सम्मान नहीं किया और बड़े ही कठोर स्वर में राजा से वह ऋषि पूछने लगा कि हे राजन, तुम यहाँ क्यों आए हो? मैं तुम्हें जानता हूँ, तुम राजा उत्तानपाद के पुत्र हो, मगर मेरे आश्रम में आने का तुम्हारा क्या प्रयोजन है? तब राजा ऋषि से कहने लगे कि हे मुनिवर, मेरी प्रजा का एक ब्राह्मण है, उसकी स्त्री को कोई दुष्ट हर कर ले गया। मैं उसकी खोज में इधर उधर भटक रहा हूँ।
परंतु मुझे ये देखकर बड़ा आश्चर्य हो रहा है कि आपने मुझे न तो अर्घ्य आदि दिया, न ही मेरा आदर सत्कार किया और न ही मुझे कंद मूल फल खाने के लिए दिया। इसका क्या कारण है? ऋषि ने उत्तर दिया कि हे राजन, तुम अर्घ्य योग्य होते हुए भी अर्घ्य के पात्र नहीं रहे, क्योंकि तुमने अपनी निरअपराध विवाहित स्त्री को वन में त्याग दिया। जो पुरुष अपनी स्त्री का त्याग कर देता है वह किसी के आदर सत्कार के काबिल नहीं रहता। जहाँ स्त्री का यह धर्म है कि वह अपने पति की तन मन से सेवा करे, उसकी आज्ञा का पालन करे, वहीं पुरुष का धर्म है कि वह अपनी पत्नी का मान सम्मान करे, उसकी रक्षा करे। जिस घर में स्त्रियों का मान होता है वहां देवता वास करते हैं, किंतु जिस घर में स्त्रियों का अनादर होता है उसका कभी कल्याण नहीं होता। इतना सुनकर लज्जा युक्त होकर राजा पूछने लगा कि हे मुनिवर, आप तो भूतकाल, भविष्यत काल और वर्तमान काल तीनों कालों के जानने वाले लगते हो। अतः अब आप कृपया करके बताइए कि उस ब्राह्मण की स्त्री को कौन और कहाँ हर कर ले गया। ऋषि कहने लगा कि हे राजन, आदि का पुत्र बलाक नामक राक्षस ब्राह्मणी को उत्पलावर्त वन में हर कर ले गया। अतः तुम वहां जाओ और उस ब्राह्मणी को उसके पति से मेल करवा दो, शायद तुम्हारे पाप कुछ हद तक धुल जाएं। तब राजा ने मुनि को प्रणाम किया और पुनः घोड़े पर सवार होकर मुनि के बताए हुए उत्पलावर्त वन में पहुंचा। वहां जाकर देखा एक स्त्री बिल्व फल खा रही थी। जैसा ब्राह्मण ने बताया था वह वैसी ही रंग रूप वाली दिखाई दे रही थी। तब राजा ने उसे पहचान लिया और कहा कि हे कल्याणी, तुम इस वन में क्यों आई हो? ब्राह्मणी कहने लगी कि मैं अतिरात्र ब्राह्मण की पुत्री और विलास पुत्र की स्त्री हूँ। मैं अपने घर में अकेली सो रही थी कि बलाक नाम के राक्षस ने मुझे हर लिया और यहाँ लाकर रख दिया। उसने यद्यपि मुझे किसी प्रकार से कोई कष्ट नहीं पहुंचाया है और न ही उसने मेरे सतीत्व को नष्ट किया, परंतु फिर भी मैं यहाँ बहुत दुख उठा रही हूँ। राजा ने कहा कि हे ब्राह्मणी, वह राक्षस कहाँ गया? मुझे तुम्हारे पति ने तुम्हें ढूंढने को भेजा है। ब्राह्मणी ने कहा कि वह इस वन के अमुक स्थान पर गया है, जाओ उसे देख लो। राजा ने ब्राह्मणी के बताए हुए स्थान पर वन में जाकर राक्षस को देखा। राक्षस ने जैसे ही राजा को देखा तो उसके चरणों में गिरकर प्रणाम करने लगा और कहने लगा कि हे राजन, मेरे लायक क्या आज्ञा है? मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? राजा ने कहा कि हे निशाचर, तू उस ब्राह्मणी को यहाँ हर कर क्यों लाया? यदि तू उसको स्त्री बनाना चाहता है तो वह तो अत्यंत ही कुरूप और कुटिल स्वभाव की है। यदि तू उसे खाना चाहता है तो वैसा कहे। राक्षस कहने लगा कि हे राजन, मेरे घर में बहुत सी सुंदर सुंदर अप्सराएं हैं, उनको छोड़कर मैं इस कुरूप से भोग करने की इच्छा भी नहीं कर सकता।
और मैं मांस नहीं खाता क्योंकि मैं मांसाहारी नहीं हूँ। मैं तो केवल पूर्व जन्म के पापों का प्रायश्चित कर रहा हूँ। इस ब्राह्मणी को हरकर लाने का केवल एकमात्र उद्देश्य है कि इसका पति राक्षसों को मारने का मंत्र जानता है। जब हम यज्ञ के अन्न को ग्रहण करने के लिए जाते हैं तो वह मंत्र बोलकर हमें भगा देता है। सब यज्ञों का वही ब्राह्मण आचार्य है। तो उस ब्राह्मण को दुखी करने के उद्देश्य से ही हम उसकी स्त्री को यहाँ हरकर लाए हैं, क्योंकि बिना स्त्री के पुरुष कर्म करने के योग्य नहीं रहता और नहीं बिना स्त्री के कोई पुरुष यज्ञ, हवन, पूजा पाठ आदि कर सकता है। यह सुनकर राजा मन ही मन विचार करने लगा कि यह राक्षस भी मेरी निंदा कर रहा है, मुनि ने भी मेरी निंदा करी और ब्राह्मण ने भी मेरी निंदा करी। राजा अपने मन में विचार कर ही रहा था कि तभी राक्षस हाथ जोड़कर कहने लगा कि हे महाराज, अब आप प्रसन्नता पूर्वक मुझे जो आज्ञा देंगे मैं वही करूंगा। राजा ने कहा कि हे निशाचर, तुम उस ब्राह्मणी को वापस उसके घर छोड़ आओ। जब मैं तुझे याद करूं तो तुम मेरे पास उपस्थित हो जाना। राजा की आज्ञा पाते ही वह राक्षस तुरंत उस ब्राह्मणी को उसके घर पर छोड़ने के लिए चला गया। उसके बाद राजा अपने मन में विचार करने लगा कि मैंने अपनी रानी का त्याग किया है, मुझे उसी का दोष लगा है। अब मैं ऐसा क्या पुण्य कार्य करूं जिससे कि मैं इस पाप दोष से छूट जाऊं। ऐसा विचार करके राजा पुनः घोड़े पर सवार होकर उसी मुनि के आश्रम में गए और प्रणाम करके उनसे अपना कर्तव्य पूछने लगे। मुनि ने कहा कि हे राजन, पुरुष के लिए स्त्री धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को देने वाली होती है। स्त्री के बिना पुरुष को इस लोक और परलोक में कभी सुख प्राप्त नहीं होता। स्त्री चाहे कैसी भी हो, कर्कशा, खोटे स्वभाव वाली, मूर्ख, रोगी, दरिद्री ही क्यों न हो, परंतु पति को उसका त्याग नहीं करना चाहिए। राजा कहने लगा कि हे मुनिवर, मैंने अपनी पतिव्रता स्त्री को बिना अपराध के त्याग दिया, अब मुझे क्या करना चाहिए? तब मुनि ने कहा कि हे राजन, तुम्हारी स्त्री को शतपात नामक नाग ने वन में घूमते हुए देखा था। वह उसे उठाकर पाताल लोक में ले गया। वहां नाग की नंदा नाम की कन्या ने उसको अपने घर में छिपा रखा है। हे राजन, तुम्हारी स्त्री पाताल लोक में सुरक्षित है, तुम जाओ और उसे वहां से छुड़ाकर ले आओ। राजा यह बात सुनकर अपने नगर में आया। नगर में आने के बाद राजा सबसे पहले ब्राह्मण के घर गया। ब्राह्मण को उसकी स्त्री के साथ देखकर परम आनंद को प्राप्त हुआ। उसके बाद राजा ने महल में आकर बलाक नामक राक्षस को याद किया। राक्षस उसी समय राजा के सामने उपस्थित हो गया और पूछने लगा कि हे महाराज, बताइए मेरे लायक क्या आज्ञा है। राजा ने कहा कि हे राक्षस, पाताल लोक में नंदा नाम की नाग कन्या ने मेरी स्त्री को वहां जबरदस्ती पकड़ रखा है। तुम जाओ, मेरी स्त्री को वहां से छुड़ा कर के लाओ।
उसके बाद राक्षस पाताल लोक में गया और वहां से राजा की रानी को लेकर आया और राजा को लाकर सौंप दिया। उसके बाद राजा ने अपनी रानी से अपनी गलती की क्षमा मांगी। रानी बड़े हृदय की थी, उसने राजा को माफ कर दिया। उसके बाद राजा रानी बड़े प्रेम से रहने लगे और धर्म का कार्य करने लगे। ब्रह्मा जी कहते हैं कि हे नारद, यह मैंने तुम्हें गृहस्थ आश्रम का महात्म्य में विस्तार पूर्वक सुनाया।
बोलिए विष्णु भगवान की जय, माता लक्ष्मी की जय, कृष्ण कन्हैया लाल की जय, राधा रानी की जय, कार्तिकेय भगवान की जय। जय तुलसी माता मैया, जय तुलसी माता, सब जग की सुखदाता, सबकी वरदाता, मैया जय तुलसी माता। जय तुलसी माता मैया, जय तुलसी माता। सब योगों से ऊपर, सब रोगों से ऊपर, रुज की रक्षा कर भव त्राता, मैया जय तुलसी माता। बटु पुत्री है श्यामा, सुरबली है ग्राम्या, मैया सुरबली है ग्राम्या। विष्णु प्रिया जो नर तुमको सेवत, सो नर तर जाता, मैया जय तुलसी माता। हरि के शीश विराजत, त्रिभुवन से हो वंदित, मैया त्रिभुवन से हो वंदित। पतित जनों की तारिणी, तुम हो विख्याता, मैया जय तुलसी माता। लेकर जन्म विजन में आई दिव्य भवन में, मैया आई दिव्य भवन में। मानव लोक तुम्ही से सुख संपत्ति पाता, मैया जय तुलसी माता। हरि को तुम अति प्यारी, श्याम वर्ण सुकुमारी, मैया श्याम वर्ण सुकुमारी। सब योगों से ऊपर, सब रोगों से ऊपर, रुज की रक्षा कर भव त्राता, मैया जय तुलसी माता। प्रेम अजब है उनका, तुमसे कैसा नाता, मैया तुमसे कैसा नाता। हमारी विपद हरो तुम, कृपा करो माता, मैया जय तुलसी माता। जय तुलसी माता मैया जय तुलसी माता। सब जग की सुखदाता, सब जग की सुखदाता, सबकी वरदाता, मैया जय तुलसी माता, जय तुलसी माता मैया जय तुलसी माता। सब योगों से ऊपर, सब रोगों से ऊपर, रुज की रक्षा कर भव त्राता। मैया जय तुलसी माता। बोलिए तुलसी महारानी की जय। तुलसी महारानी नमो नमो, हर की पटरानी नमो नमो। कौन से महीने में बोई रानी तुलसा तो कौन से महीने में हुई हरियाली। आषाढ़ के महीने में बोई रानी तुलसा तो सावन के मास में हुई हरियाली। कौन से महीने में हुई तेरी पूजा तो कौन से महीने में हुई पटरानी। कार्तिक के महीने में हुई तेरी पूजा तो मंगसर मास में हुई पटरानी। धूप दीप नैवेद्य आरती तो पुष्पन की बरसा बरसानी। छप्पन भोग छत्तीसो व्यंजन मैया बिन तुलसा एक न मानी। जो कोई तुलसा को सवेरे गाए श्री कृष्ण भगवान के दर्शन पाए। जो कोई तुलसा को दोपहरा गाए खीर खांड का भोग पाए। जो कोई तुलसा को सांझ को गाए श्री कृष्ण जी की आरती उतारे। जो कोई तुलसा को आधी रात को गाए श्री कृष्ण जी के चरण दबाए। तुलसी महारानी नमो नमो, हर की पटरानी नमो नमो।
इस तरह आज मैंने आपको कार्तिक मास का नौवां अध्याय, नौवें दिन की कथा और तुलसी महारानी जी की आरती सुनाई। आशा करती हूँ आपको इस कथा को सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त होगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।